गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम लेसन नंबर थ्री उसका स्वाध्याय करने वाले हैं। उसका पहला प्रश्न है, ढांचे पर से कहानी लिखिए। तो यहाँ ढांचा ढांचा यानी कि मुद्दे दिए हैं, उन पर से कहानी। सेठ की चतुराई। सुंदर नगर में मानिक चंद नाम का एक सेठ रहता था। उसके घर में कई नौकर चाकर थे। एक दिन सेठानी अपना कीमती हार मेज पर ही रखकर किसी काम से चली गई। एक नौकर ने मौका देखा और हार ले लिया। सेठानी लौटकर आई तो मेज पर हार न देखकर सन्न रह गई। उसने सेठ से हार की चोरी की बात की। सेठ ने सभी नौकरों को बुलाकर पूछा, परंतु किसी हार की चोरी कबूल नहीं की। सेठ बुद्धिमान थे। उन्होंने एक युक्ति की। उन्होंने प्रत्येक नौकर को सात इंच की लकड़ी दी और कहा, देखो, यह जादू की छड़ी है, तुम इसे घर ले जाओ, कल लाकर मुझे दिखाना। जिसने हार चुराया होगा उसकी लकड़ी एक इंच बढ़ जाएगी। सभी नौकर अपनी अपनी लकड़ी लेकर घर गए। हार चुराने वाले नौकर ने सोचा, मैंने हार की चोरी की है, इसलिए मेरी लकड़ी एक इंच बढ़ जाएगी। क्यों न मैं एक इंच लकड़ी काट दूँ तो एक इंच बढ़ने पर भी वह सात इंच की ही रहेगी। ऐसा सोचकर उसने अपनी लकड़ी एक इंच काट दी। दूसरे दिन सभी नौकर अपनी अपनी लकड़ी लेकर सेठ के घर पहुँचे। सेठ ने प्रत्येक की लकड़ी देखी। एक नौकर की लकड़ी एक इंच कम थी। जरा सा धमकाने पर उसने चोरी कबूल कर ली। सेठ ने उससे हार वापस लिया और उसे नौकरी से निकाल दिया। इस तरह सेठ ने युक्ति से हार को चुराने वाले नौकर को पकड़ा। क्वेश्चन सेकंड, प्रश्नों के उत्तर लिखिए। उसमें फर्स्ट, रात को कुत्ता पड़ाव की रखवाली कैसे करता था? आंसर, रात को अगर चोर लुटेरे पड़ाव की तरफ आते दिखाई देते तो कुत्ता भौंक भौंक कर उन्हें दूर भगा देता था। सेकंड, सेठ ने बंजारे के साथ कौन सी शर्त रखी? आंसर, सेठ ने बंजारे के साथ पैसों के बदले में कुत्ते को गिरवी रखने की शर्त रखी। थर्ड, सेठ ने कुत्ते को क्यों मुक्त कर दिया? आंसर, कुत्ते ने सेठ का चोरी हुआ माल सामान वापस दिलवा दिया, इसलिए सेठ ने कुत्ते को मुक्त कर दिया। फोर्थ, इस कहानी से क्या शिक्षा मिलती है? आंसर, इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि सोच समझ कर ही कोई निर्णय लेना चाहिए। जल्दबाजी में काम करने पर बाद में लाखा बंजारा की तरह पछताना पड़ता है। क्वेश्चन थ्री, नीचे दिए गए वाक्यों में से रेखांकित शब्द का लिंग परिवर्तन करके वाक्य फिर से लिखिए। फर्स्ट, घोड़ा दौड़ रहा है तो घोड़ी दौड़ रही है। सेकंड, सेठ ने कहा रुपये तो मैं दे दूंगा। सेठानी ने कहा रुपये तो मैं दे दूंगी। थर्ड, बंजारे को बहुत दुख हुआ तो बंजारिन को बहुत दुख हुआ। फोर्थ, ऊँट की पीठ पर सामान लगा है तो ऊँटनी की पीठ पर सामान लगा है। फिफ्थ, मैदान में लड़का खेल रहा है तो मैदान में लड़की खेल रही है। क्वेश्चन फोर, बक्से में से लिंग आधारित शब्दों के जोड़े मिलाइए और उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए। फर्स्ट, शिष्य शिष्या। शिष्य गुरु की सेवा कर रहा है, शिष्या गुरु की सेवा कर रही है। सेकंड, नाग नागिन। नाग फन उठाए बैठा है, नागिन फन उठाए बैठी है। शिक्षक शिक्षिका। शिक्षक पढ़ा रहा है, शिक्षिका पढ़ा रही है। फोर्थ, गाय बैल। गाय दूध देती है, बैल किसान का मित्र है। देव देवी। देव प्रसन्न होकर वरदान देते हैं, देवी प्रसन्न होकर वरदान देती है। घोड़ा घोड़ी। महाराणा का घोड़ा बहुत वफादार था। महाराणा के प्राण की रक्षा के लिए घोड़ी ने अपने प्राण दिए। क्वेश्चन फिफ्थ, रेखांकित शब्द की संज्ञा पहचानिए। उसमें फर्स्ट, सैनिक हमारे देश की रक्षा करता है तो सैनिक जातिवाचक संज्ञा।
सेकंड, हमें देश की प्रगति के बारे में सोचना चाहिए। तो देश वह भी जातिवाचक संज्ञा। थर्ड, गंगा भारत की पवित्र नदी है। तो नदी वह भी जातिवाचक। भाषा सज्जता, भाषा सज्जता में सबसे पहले निर्देशित शब्दों में से व्यक्तिवाचक संज्ञा छांटिए। तो मोहन, गुजरात, तापी, वीर सावरकर और गिरनार। सेकंड, जातिवाचक शब्द छांटकर सूची बनाइए। तो छात्र, लड़का, पर्वत, गाय, नदी और पेड़। थर्ड, जातिवाचक और व्यक्तिवाचक में वर्गीकरण। तो व्यक्तिवाचक में भारत, हिमालय, वीर सावरकर, नर्मदा, नीम का पेड़ और जातिवाचक में नदी, सैनिक, पर्वत।